Hello everyone, this is Anjum here, welcome back to my channel. कैसे आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। मेरी ढेर सारी दुआएं हमेशा ही आप सब लोगों के साथ हैं। ऊपर वाला आप लोग को बहुत खुश रखे, खूब खुश रखे और कोई दुख तकलीफ़ ना हो। तो गाइस, आजकल काफ़ी दिनों से नेगेटिव थॉट्स बहुत आ रहे थे, क्योंकि ज़िंदगी का बर्डन या परेशानियाँ इतनी ज़्यादा थीं जिसकी वजह से आ, लग रहा था कि बहुत बोझ है। और पूरे वर्किंग लेडीज़ के लिए तो और भी हो जाता है कि छः दिन पूरे काम करने के बाद सातवें दिन जब संडे पड़ता है तो लगता है बहुत रिलैक्स हो गया। तो आज संडे का दिन था तो हम लोग चले गए थे थोड़ा सा टहलने के लिए, morning walk के लिए। तो हम लोग आए हैं यहाँ roomi gate और क्लॉक टावर और इमाम बाड़े की तरफ, यानी कि पुराने लखनऊ की तरफ। और पुराने लखनऊ में यहाँ पर सुबह के टाइम चार पाँच बजे के टाइम बहुत सुकून वाला होता है और घूमने और टहलने के लिए तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि यहाँ पर ग्रीनरी भी बहुत है। उसके अलावा historical monuments भी कई सारे हैं, तो आपका दिल खुश हो जाता है। और ये देखिए सूरज अभी निकल रहा है और सनराइज़ का टाइम था, अभी साढ़े पाँच बजे का टाइम हो गया है। हम लोगों को आ करके पाँच बजे निकले थे। तो इस पूरे एरिए में हम लोग काफ़ी टहले थे, हम और हमारे हस्बैंड दो ही लोग थे। तो ये घंटा घर के पास भी बहुत सुकून था और सनराइज़ तो बहुत अच्छा लग रहा था, खिली खिली सी धूप थी और मौसम भी बहुत ज़्यादा गर्म नहीं था और मॉर्निंग में थोड़ी हवा भी चल रही थी। तो इसलिए यहाँ पर आकर के बहुत अच्छा लगा हम लोगों को और काफ़ी रिलैक्स हुआ। तो क्लॉक टावर और उसके अलावा उसके पीछे की तरफ भी हम लोग गए थे, जो कि kudiya ghat एरिया कहलाता है, वो भी बहुत अच्छा बना हुआ है। अभी अब आगे इसी वीडियो में हम आपको दिखाते हैं। अभी ये तो घंटा घर वाला एरिया है और बहुत ही यहाँ पर सुकून लगा था। कभी कभी कुछ दूसरे लोग भी ऐसा बोल जाते हैं जिससे बहुत इंसान हर्ट होता है, लेकिन क्या करें, कुछ कह नहीं पाता है इंसान, कह नहीं सकते दूसरों को, क्योंकि परवरिश ऐसी नहीं है कि किसी को इस तरह से जवाब देना या इस तरह से कहना सिखाया गया हो, तो वो भी अच्छा नहीं लगता है। और उसके अलावा काम का बर्डन वर्किंग के लिए तो होता ही है, बहुत ज़्यादा होता है। तो इस तरह से ये मॉर्निंग बहुत सुकून देने वाली लगी मुझे। और मेरे हस्बैंड ने ही राय दी, चलो थोड़ा सा तुमको टहला देते हैं मॉर्निंग में, तुम्हें अच्छा लगेगा, रिलैक्स फील होगा। और सच में रिलैक्स फील हुआ। हालांकि मेरी सोच इतनी पॉजिटिव है और इतनी पॉजिटिविटी के साथ हम रहते हैं और काम करते हैं कि बहुत जल्दी मेरे में नेगेटिव थॉट्स नहीं आते हैं। लेकिन अगर कभी कोई बुरा कुछ कह देता है या जिसको जवाब किसी को नहीं दे पाए तो कभी-कभी ऐसा हो जाता है। मेरे ख्याल सभी के साथ ऐसा होता है कि अगर आप जवाब नहीं दे पाते हैं तो वो चीज़ आपको अंदर अंदर परेशान करती रहती है। तो इस तरह से ये मॉर्निंग बहुत अच्छी रही और सुकून देने वाली रही। तो ये एरिया गाइज़ है kudiya ghat का एरिया, घंटा घर के ठीक सामने का एरिया है ये। और मॉर्निंग के टाइम देखिए यहाँ पर कितना अच्छा लग रहा है। और यहाँ पर बच्चे क्रिकेट भी खेल रहे थे। उसके अलावा यहाँ पर morning walk के लिए भी काफ़ी सारे लोग आए हुए थे। तो गाइज़ ये है लखनऊ का kudiya ghat, जो कि घंटा घर के ठीक अपोजिट में है, जस्ट अपोजिट में है। और बहुत खूबसूरत पार्क टाइप से ये डेवलप किया गया है और सामने पानी है गोमती का। आप लोगों में से जो लोग लखनऊ में रहते हैं वो इस जगह को अच्छे से जानते होंगे, अक्सर आए भी होंगे। हालाँकि हम तो फ़र्स्ट टाइम ही आए थे क्योंकि मॉर्निंग में स्कूल का जाना और जो है रूटीन घर का और इस तरह से इतना ज़्यादा टाइट शेड्यूल होता है कि मॉर्निंग में आने का सवाल नहीं और संडे के दिन भी बहुत बिज़ी रहता है तो संडे को भी इसीलिए नहीं आ पाते हैं। और आज किसी तरह से टाइम निकाल करके और पाँच बजे निकल आए थे और जिन लोगों ने यहाँ का एरिया नहीं देखा है वो लोग ज़रूर देखें और मॉर्निंग में ही देखें तो बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि मॉर्निंग में इतना सुकून रहता है और भीड़ भी नहीं होती है, बहुत कम ही लोग होते हैं, कुछ बच्चे ही होते हैं जो क्रिकेट खेल रहे होते हैं या इसके साथ एक और पार्क है, वहाँ पर लोग जो है वो अक्सर वॉकिंग कर रहे होते हैं। तो ये देखिए यहाँ की ग्रीनरी जो कि दिल को खुश करने वाली। तो बड़े तो आते हैं morning walk के लिए इस ग्रीनरी में और बच्चे आते हैं अक्सर क्रिकेट वगैरह खेलने के लिए। ये देखिए यहाँ पर बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं। यहाँ पर कुछ बॉयज़ थे जो कि क्रिकेट खेल रहे थे। और इस जगह के आसपास कई चीज़ें हैं। अभी मैंने क्लॉक टावर दिखाया आपको, ये kudiya ghat है, इसके बाद इमामबाड़ा है और उसके अलावा tilewali masjid है। ये सब चीज़ें भी हम आपके साथ शेयर करते हैं। तो गाइस जब भी आपको मौका मिले लखनऊ आना हो तो इस एरिया को ज़रूर देखिएगा, बहुत खूबसूरत बना हुआ है ये। और गाइस ये हैं हमारे हस्बैंड और इनको तो आप सब पहचानते ही हैं, कई सारे व्लॉग में मेरे आ चुके हैं। और हमारे बहुत सारे सब्सक्राइबर जो कि रेगुलरली हमारा व्लॉग देखते हैं वो तो इनको अच्छे से पहचानते ही हैं। तो यहाँ से निकलने के बाद हम लोग गए थे सीधे tilewali masjid और ये देखिए यहाँ से अब हम लोग निकल रहे हैं और ये रास्ता है tilewali masjid का, बिल्कुल पास में ही वॉकिंग डिस्टेंस पर ही है। तो गाइज़ अब हम लोग आ गए हैं tilewali masjid और ये स्टेयर्स जाती हैं ऊपर मस्जिद की तरफ और ये भी एक खूबसूरत जगह है, बहुत ही सुकून देने वाली जगह है यहाँ पर। और यहाँ पर मज़ार शरीफ भी है। तो ये है tilewali masjid. तो बहुत ही खूबसूरत जगह, सुकून देने वाली जगह। यहाँ पर अगर आप कुछ पल बैठें तो आपको बहुत सुकून लगेगा और आप चाहेंगे कुछ देर और बैठ जाएं। तो ये है मज़ार शरीफ और उसके अलावा ये इसके पास में ही है मस्जिद। तो गाइस लखनऊ की कुछ पुरानी इमारतें हैं और ये बहुत सुकून देने वाली जगह भी है ये और हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट तो है ही ये सारे। तो गाइस आइए इसके बाद अब आपको दूसरी जगह ले चलते हैं, वो भी यहीं से वॉकिंग डिस्टेंस पर ही है। तो ये है चौराहा tilewali masjid के सामने का और यहाँ से टर्न करके जब थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो आता है bara imambara. तो हम लोग जा रहे हैं अभी वहीं पर। तो ये थोड़ा सा डिस्टेंस पर है, बस थोड़ा आगे बढ़ने के बाद ही bara imambara है। तो अब हम लोग पहुँच गए हैं bara imambara और ये है उसका गेट बाहर वाला और सामने से है उसकी मेन बिल्डिंग। और मेन बिल्डिंग की वीडियो कभी और दिखाएंगे आपको। तो गाइस ब्लॉगिंग करने से पहले हम गए हैं, तब वीडियो नहीं बनाते थे, एक साल से ब्लॉगिंग कर रहे हैं, तब उसके बाद से जाना भी नहीं हो पाया। तो कभी इसका स्पेशल जाके वीडियो बना के आपको ज़रूर शेयर करेंगे।
तो मॉर्निंग का टाइम था, इसलिए ना वहाँ पर भीड़ थी, ना वहाँ पर कोई एंट्री खुली थी। दिन के टाइम पर यहाँ बहुत भीड़ रहती है और स्पेशली थर्सडे और संडे या जो छुट्टियाँ होती हैं, इनमें बहुत भीड़ होती है और लखनऊ के बाहर के जो विजिटर्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा आते हैं। तो देखिए, ये इमाम बाड़े के ठीक सामने वाली बिल्डिंग है और इसके ठीक सामने ही roomi gate का अपोजिट साइड है और ये जो बिल्डिंग जो सामने दिख रही है, ये है गाइस roomi gate और इसका ये बैक साइड है। तो गाइस roomi gate को क्रॉस करके हम लोग आ गए हैं इसके फ्रंट साइड में और फ्रंट साइड में मॉर्निंग के टाइम पे बहुत शूटिंग होती रहती है और वेडिंग पेयर जो होते हैं, जिनकी शादी हो रही होती है, वो प्री वेडिंग शूट यहाँ पर बहुत ज़्यादा कराते हैं। तो यहाँ पर चल रहा है प्री वेडिंग शूट, उसके बाद आगे बढ़कर फिर वही क्लॉक टावर आ गया। तो ये पूरा एरिया जो है वो सर्कल में है। इधर से निकलेंगे kudiya ghat होते हुए तो tilewali masjid, उसके अलावा bara imambara, फिर सामने आकर के फिर वही जगह पर पहुँच जाएंगे वापस। तो इस तरह से कुछ बना हुआ है ये। तो गाइज इसके आगे है छोटा इमामबाड़ा और अब हम लोग जा रहे हैं वहीं पर। ये देखिए छोटा इमामबाड़ा आ गया और ये बिल्डिंग है छोटे इमामबाड़े की। तो ये भी बहुत खूबसूरत बना हुआ है और बड़े इमामबाड़े से कुछ ही डिस्टेंस पर है छोटा इमामबाड़ा। ये भी अंदर से बहुत ही खूबसूरत है और बहुत सारा इसमें आ, सामान है नवाबों के टाइम का रखा हुआ। तो गाइज़ ये सारे प्लेसेस लखनऊ में घूमने के लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकते हैं और बहुत अच्छा लगेगा आपको और बहुत सारी जानकारी भी आपको मिलेगी। तो ये रास्ता गया है हुसैनाबाद की तरफ छोटे इमामबाड़े के बाद। तो इधर ही से होते हुए हम लोग अपने घर की तरफ चले आए थे क्योंकि टाइम काफ़ी हो गया था, छः बज गए थे करीब, तो हम लोग घर की तरफ निकल आए थे। तो गाइस घर आकर मैंने जल्दी जल्दी बनाया था नाश्ता क्योंकि टाइम हो चुका था। हम लोग साढ़े छः पर ही नाश्ता करते हैं डेली, तो इसलिए जल्दी जल्दी मैंने नाश्ता बनाया। तो गाइस ये है नाश्ता, चाय रेडी है और पूड़ियाँ भी रेडी हैं और उसके अलावा मैंने बनाया था इसके साथ ऑमलेट और ये है आज का नाश्ता। तो ये हम नाश्ता बनाते हुए, तो गाइस सबसे पहले हमने अपने हस्बैंड को नाश्ता दे दिया था और उसके बाद हमने अपना भी नाश्ता निकाल लिया था। लेकिन नाश्ता करने से पहले मैंने मशीन भी लगा दी थी क्योंकि संडे को कपड़े धुलना भी ज़रूरी होते हैं, पूरे हफ्ते भर टाइम नहीं मिल पाता है। तो जल्दी जल्दी मैंने मशीन लगा दी थी ताकि कपड़े भी धुल जाएं और ये भी काम कंप्लीट हो जाए। उसके बाद मुझे खाने की तैयारी करनी थी और कुछ आज गेस्ट भी आ रहे हैं, मुझे थोड़ा सा घर की सेटिंग भी करनी है। लीजिए मेरी मशीन का भी काम हो गया और उसके बाद मैंने नाश्ता किया। नाश्ता करने के बाद मेरे कपड़े हो गए थे तैयार, धुल गए थे और मैंने जल्दी से फैला भी दिए। अब इस वीडियो को करते हैं यहीं पर एंड। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और संडे की आधी वीडियो अगले व्लॉग में शेयर करेंगे। प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें।